जय हिंद दोस्तों। चलिए दोस्तों बात करते हैं इस क्वेश्चन के बारे में। इस क्वेश्चन में क्या कहा गया है, ए और बी दिया हुआ है, A is twice work as B, यानी एक यूनिट करेगा तो ये दो यूनिट करेगा, ये वर्क की रेशियो दे रखी है। इनका अगर मैं एलसीएम निकालूंगा तो टू निकलेगा आपका, तो इनका टाइम का रेशियो कितना आ जाएगा, वन और टू आ जाएगा, ये टाइम का रेशियो आ जाएगा। अब इन दोनों ने कहा कि दोनों मिलकर ना इसे अट्ठारह दिन में कंप्लीट करते हैं। टोटल वर्क कितना है मेरे पास में, टू डिवाइड बाय थ्री, तो ये कितना होना चाहिए, एटीन डेज। तो एटीन डेज आने के लिए किसे ट्वेंटी सेवन से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा इसे, तो जिससे मल्टीप्लाई करेंगे उसी हिसाब से टाइम को मल्टीप्लाई कर दीजिए। तो इसका मतलब ए जो है इसे पूरे काम करने में कितना टाइम लेगा, ट्वेंटी सेवन डेज लेगा, यानी कि जो ऑप्शन जो ए होगा इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा। आई होप आप सभी को क्वेश्चन समझ में आया होगा। जय हिंद, जय भारत।